गुड आफ्टरनून क्लास हम लोगों ने अभी तक पढ़ा था पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के बारे में, जो हमारे directorate of education है। उसी में दूसरी जो बॉडी है वो म्यूनसिपैलिटीज़ है, नगर पालिकाएँ, जो इसको हम कहेंगे नगर निगम। तो जो आपका था पंचायती राज व्यवस्था या पंचायती राज संस्थान, वो एक तरीके से ग्रामीण योजनाएँ थी या ग्रामीण संस्थान था, किस तरीके से कानून व्यवस्था चलाई जाए। अब अर्बन सेल्फ गवर्निंग बॉडी जो कि आपके शहरी इलाकों में स्वशासन के लिए जो गवर्निंग बॉडीज चलती हैं, उनको म्यूनसिपैलिटीज़ कहते हैं। और इसका ओरिजिन जैसे आपने पीआरआई पढ़ा था, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन पढ़ा था, उसी प्रकार से ही म्यूनसिपैलिटीज़ व्यवस्था भी है। मतलब उसी तरीके से उसके फ़ंक्शन है, इलेक्शन कैसा है, टेन्योर कैसा है, कितना टाइम पीरियड का, तो उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। ओरिजिन इसका भी 1992 एक्ट के तहत 74 amendment, constitutional amendment act of 1992 और जो आपका पंचायती राज इंस्टीट्यूशन था वो 73 अमेंडमेंट एक्ट था। मतलब उसमें जो कॉन्स्टिट्यूशन में तिहत्तरवें सुधार के तहत, तिहत्तरवें अमेंडमेंट के तहत उन्नीस सौ बानवे एक्ट में आया था और ये है वो चौहत्तरवें अमेंडमेंट के तौर पे आया। ये भी आपका संविधान के कौन से भाग में है? नवें भाग में है। स्ट्रक्चर वो भी थ्री टायर स्ट्रक्चर था और Municipality भी थ्री टायर स्ट्रक्चर है। फ़र्स्ट और जो इसका ब्रॉडर लेवल का स्ट्रक्चर जो टॉप लेवल का है that is a municipal corporation. ये म्युनिसिपल कॉरपोरेशन कहाँ पर स्थापित होते हैं? जो लार्जर अर्बन सिटीज़ हैं, जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं, जैसे आपकी हो गई दिल्ली हो गई, मुंबई हो गई, कोलकाता हो गई, इस टाइप की मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होता है। देन मिडिल क्लास में जो आता है म्युनिसिपल काउंसिल होता है, जो कि स्मॉलर अर्बन एरियाज़ में होता है। जो छोटे शहर होते हैं उनमें म्युनिसिपल काउंसिल होता है। नेक्स्ट जो ग्राउंड लेवल की बात होती है दैट इज़ अ नगर पंचायत, जिसको हम नगर पंचायत कहते हैं, और एरिया में होता है। ऐसी जगहों पे जहाँ पर जो छोटे छोटे से कस्बे होते हैं, ऐसी जगहों पे होता है जहाँ पर गाँव से लोग माइग्रेट करके शहर में आए हैं और बसते हैं, तो वो छोटे छोटे एरिया वहाँ पे नगर पंचायत होती है। अब जो बेसिक बात हम करते हैं, जो हमने पीआरआई में भी बात की थी कि यहाँ पे जो इलेक्शन होता है म्यूनसिपैलिटीज़ का, वो भी स्टेट इलेक्शन कमीशन ही कराता है। उसकी प्रॉपर पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट इलेक्शन कमीशन यानी कि राज्य चुनाव आयोग कराता है। और इसमें जो भी फाइनेंस से संबंधित टैक्सेशन क्या है, कैसे उसका कितना पैसा लगेगा, कहाँ कहाँ पैसा जाएगा, जो भी फाइनेंस से संबंधित बातें हैं वो भी स्टेट फाइनेंस कमीशन कराता है, यानी देख रेख में होता है। मेंबर्स, जो भी मेंबर्स होंगे म्यूनसिपैलिटीज़ के, वो जो एरिया है वहाँ की पॉपुलेशन पे डिपेंड करते हैं, जो कि मैंने आपको पीआरआई में बताया था, उसी तरीके से म्यूनसिपैलिटीज़ में भी होता है। और एस सी एस टी को रिजर्वेशन मिलता है जो मेंबर चयनित किए जाते हैं उसमें। उसके साथ साथ पूरी पॉपुलेशन जो भी लोग होते हैं पूरे मेंबर्स में जितनी संख्या होती है उसका one third reservation women's category को जाता है। ओके, तो ये चीज़ें थी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की। अब हम बात करते हैं इसके टेन्योटी ऑफ टेन्योर, यानी कितने टाइम पीरियड का ये होता है, तो ये पाँच साल का होता है। अब हम पहली बात करते हैं जो ब्रॉडर स्केल पे हमने बात की, that is a municipal corporation, जिसको महानगर पालिका या महानगर निगम कह-, कहते हैं। महानगर निगम कहाँ पे होता है, कैसे एरिया में होता है? ऐसे नगरों में होता है जिसकी population above more than ten lakh, जिसकी पॉपुलेशन टेन लाख से ज़्यादा होती है। An elected body that is a responsible for running the civic affair of large city. जो बड़े शहर होते हैं वहाँ पे जो सिटीजन्स होते हैं उनके वेलफेयर के लिए जो भी जो ये जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है वो एक ऐसी रनिंग बॉडी है, एक ऐसी संस्था है जो उनके सिविक अफेयर्स को देखती है ऐसे बड़े स्तर पे। It is also called a Nagar Nigam, इसको हम नगर निगम भी कहते हैं। द कॉन्स्टिट्यूशन लिस्ट मतलब संविधान में जो हमारा बारहवीं सूची है उसमें जो अठारह सब्जेक्ट हैं उसमें म्युनिसिपल बॉडीज़ का मुख्य काम यानी कि जो राज्य स्तर की ड्यूटी है कि वो म्युनिसिपल बॉडीज से ये ये कार्य कराए। तो जो भी अठारह सब्जेक्ट दिए हुए हैं, अठारह विषय दिए हुए हैं, उन कार्यों की करने की जिम्मेदारी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की है। It includes town planning, इनके अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आती हैं, जो छोटे-छोटे कस्बे होते हैं उनका निर्माण करना, रोड्स का निर्माण करना, water supply, public health etcetera, ये सब काम म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के होते हैं। अब हम बात करते हैं कि इतने बड़े शहर में, मतलब इतने बड़े स्तर पे जिसकी जनसंख्या लगभग दस लाख से ज़्यादा हो, वहाँ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का कंपोजिशन कैसे है, किन किन छोटे छोटे भागों से मिलकर वो बना है और किसका क्या क्या फंक्शन है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, क्या ड्यूटीज़ है। तो first of all municipal corporation is constituted with और कंपोजिज बाई फोर फैक्टर। पहला है जनरल काउंसिल, उसके बाद मेयर, फिर द स्टैंडिंग कमिटी, उसके बाद है द म्युनिसिपल कमिश्नर। तो पहली बात करते हैं जनरल काउंसिल की। जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की पहली बॉडी होती है, बड़ी बॉडी होती है, वो होती है जनरल काउंसिल। जनरल काउंसिल के जो मेंबर्स होते हैं, members of general council are called municipal councillor. उनको हम क्या कहते हैं, म्युनिसिपल कॉर्पोरे-, म्युनिसिपल काउंसलर कहते हैं, ठीक। और ये किस तरीके से इलेक्ट किए जाते हैं, कैसे इनका चुनाव होता है, बाय इलेक्टेड बाय जो रजिस्टर्ड यूज रजिस्टर्ड वोटर होते हैं उस एरिया के, उस एरिया के रजिस्टर्ड वोटर के द्वारा इलेक्शन के थ्रू इनको इनको चयनित किया जाता है। जैसे कि हमारे पीआरआई में सारा सिलेक्शन, वो इलेक्शन का पूरा रूल था कि किस तरीके से चयनित किया जाता है, पाँच साल के लिए होता है चयन, अगर बीच में कहीं भंग हो जाता है, जो इलेक्शन कहीं डिसमिस हो गया या कुछ हो गया तो उसको नए स्तर पर छः महीने के भीतर नए तरीके से पूरा चुनाव कराया जाता है। उसके साथ साथ एस सी एस टी का रिजर्वेशन होता है, वुमेंस के लिए वन थर्ड रिजर्वेशन होता है। फिर सेकंड कैटेगरी मेयर की आती है। Mayor municipal councillor elect mayor, फिर जो जनरल ऑफ काउंसिल के जो सदस्य हैं वो मेयर का चयन करते हैं। अपने ही सदस्यों में जितने सदस्य हैं उनमें से एक चयन करते हैं जिसको मेयर कहा जाता है और डिप्टी मेयर कहा जाता है, फ्रॉम देमसेल्फ अपने में से चयन करते हैं। इनका फंक्शन, मेयर का क्या फंक्शन होता है, ये जो होता है वो उस एरिया का फर्स्ट सिटीजन कहलाता है, यानी पहला नागरिक कहलाता है। डिसाइड एजेंडा, जितनी भी मीटिंग्स होती हैं उनका एजेंडा क्या है उसको डिसाइड करने का कार्य काम होता है। उसके साथ coordination all the development, coordination all the developmental activities, जितने भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ होती हैं उनको कोऑर्डिनेट करने का काम मेयर का होता है। Act as a link between corporate and the state government, जो भी कॉरपोरेशन है, जो संस्था है हमारी और जो स्टेट गवर्नमेंट है उसके बीच जो लिंक का काम करता है वो मेयर करता है। यानी कि मेयर सारी ए रिपोर्ट्स को स्टेट गवर्नमेंट तक पहुंचाता है और सारी कन्वर्सेशन करता है। Third is a standing committee. Standing committee क्या करती है, कौन सी चीज़ों को हैंडल करती है, हेल्थ डिपार्टमेंट की चीज़ों को हैंडल करती है, फिनेंस डिपार्टमेंट एंड इसके साथ साथ टैक्सेशन यानी कर से संबंधित, जो स्वास्थ्य से संबंधित जो भी कार्य हैं, प्रोजेक्ट हैं, फिनेंस से संबंधित और टैक्स यानी कर से संबंधित जो उस एरिया के वर्क हैं वो स्टैंडिंग कमेटी देखती है। उसके बाद फोर्थ जो प्रोविजन है उसमें संगठन है वो है म्युनिसिपल कमिश्नर का। Municipal commissioner elected by state government for five years. Municipal commissioner जो होता है, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का जो म्युनिसिपल कमिश्नर होता है वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा इलेक्ट किया जाता है फाइव इयर्स के लिए। इसमें भी सारा इलेक्शन का वही रूल होता है। फंक्शन क्या है, कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन। जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होता है वो पूरी तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन, जो उस एरिया का एडमिनिस्ट्रेशन है उसको कंट्रोल करने का, नियंत्रित करने का कार्य करता है। As instructed by general council As interested by general council get the project implemented. जो भी जनरल काउंसिल के द्वारा प्रोजेक्ट तैयार किए गए हैं उनको इम्प्लीमेंट करने का कार्य किसका होता है? वो म्युनिसिपल कमिश्नर का कार्य होता है। यानी जो प्रोजेक्ट कमेटी के द्वारा तैयार किए गए हैं उनको इम्प्लीमेंट, उसको किस तरीके से लागू किया जाए, कैसे उनको क्रियान्वित किया जाए, ये कार्य होता है कमिश्नर का। Then सारे रिकॉर्ड्स को मेंटेन करने का कार्य होता है, जितने भी रिकॉर्ड्स तैयार हैं। Then ये किस तरीके से वर्क करता है? ये वर्क करता है एज अ कस्टोडियन, यानी कि उसकी कस्टडी में सारी चीज़ें रहती हैं। किसके? म्युनिसिपल कमिश्नर की कस्टडी में रहती हैं, एज अ गार्जियन वर्क करता है। ऑल रिकॉर्ड्स और ऑल प्रोजेक्ट, जो भी रिकॉर्ड्स और प्रोजेक्ट म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के हैं वो किसकी कस्टडी में ज़्यादातर रहते हैं, किसकी देखरेख में रहते हैं? वो रहते हैं म्युनिसिपल कमिश्नर की देखरेख में। ठीक है, उसके बाद है फिर हम फंक्शंस की बात करते हैं। ओवरऑल हमारे किसके फंक्शन की? म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, जो कि ब्रॉड लेवल टॉप लेवल का हमने पहले बताया आपको कि जो म्युनिसिपैलिटीज़ होती हैं वो थ्री लेवल में डिवाइड होती हैं। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होता है, म्युनिसिपल कमेटी होती है, and then third one is a nagar panchayat होती है। ठीक है, तो जो टॉप लेवल में उसके क्या फंक्शन है, जैसे हम लोगों ने पीआरआई में पढ़ा था कि फंक्शन दो प्रकार के होते हैं, उसमें भी तीन थ्री टायर स्ट्रक्चर था। दो तरह के फंक्शन, एक ऑब्लिगेटरी फंक्शन होता है, एक डिस्क्रिमिनेटरी फंक्शन होता है। ऑब्लिगेटरी मीन्स कंपलसरी फंक्शन, ये काम करना ही करना है उस संस्था को। और डिस्क्रिमिनेटरी फंक्शन यानी ऑप्शनल, अगर आपके पास सोर्सेज हैं काम करने को तो आप करते हो, अगर सोर्सेज अवेलेबल नहीं हैं तो उस काम को हम कुछ दिनों के लिए पेंडिंग छोड़ सकते हैं जब तक सोर्सेज अवेलेबल ना हो, तो ये ऑप्शनल होता है। अब कंपलसरी वर्क कौन कौन से होते हैं? पब्लिक हेल्थ, सैनिटेशन यानी साफ सफाई, स्वास्थ्य सुरक्षा, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर सप्लाई, बिजली आपूर्ति, पानी का कैसा आपूर्ति है, एजुकेशन शिक्षा से जुड़ा हुआ, खेल से जुड़ा हुआ, पब्लिक वेलफेयर, इंफ्रा यानी कि जो कि बाहर के इंफ्रा जैसे रोड का स्ट्रक्चर हो गया, स्लम डेवलपमेंट हो गया ऐसे एरियो में, records of birth and death जो भी मृत्यु और जन्म का रिकॉर्ड मेंटेन करने का कार्य है, और उसके साथ साथ अदर मिसलेनियस वर्क हैं। ऑप्शनल वर्क में कौन से वर्क आते हैं? पहला है ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़, यानी कि जो आवागमन की सुविधा है, आपके पास अगर सोर्सेज हैं तो आप आवागमन की सुविधाओं को प्रोवाइड कराते हो। कल्चरल एक्टिविटीज़, जो भी सांस्कृतिक कार्यक्रम हैं या उनसे जुड़े हुए कार्य कार्यक्रम कार्यक्रम हैं उनको कराना। अर्बन फॉरेस्ट्री, जो नगरीय वानिकी है उनको देखना। स्पोर्ट्स एंड रिक्रिएशन, खेल और जो भी मनोरंजन की चीज़ें हैं उनके बारे में देखना, उनके लिए कार्य करना, वेलफेयर एक्टिविटीज़ यानी कि जो पब्लिक है वहाँ के लोग हैं उनकी अच्छा के लिए क्या करना, जैसे फैमिली प्लानिंग जो आपकी परिवार नियोजन स्कीम चलाई जाती है शहरों के द्वारा, नगर निगम के द्वारा, एंड रिमूविंग पॉवर्टी और गरीबी उन्मूलन के लिए जो भी प्रोजेक्ट्स चलाए जाते हैं, ये ऑप्शनल है, सोर्सेज के अकॉर्डिंग काम किए जाते हैं। तो ये म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की बात हुई, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की बात हुई और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन हमारा फोर में डिवाइड हुआ, जो कि हमने बताया। आपका सबसे पहले म्युनिसिपल कम कमेटी हो गई, फिर मेयर हो गया, standing committee and municipal commissioner. इस तरीके से आप चार्ट बना करके इसको प्रिपेयर कर सकते हो किसका क्या फंक्शन है। आप पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जैसे स्टार्ट हुआ उसी तरीके से ये हुआ, वो गांव लेवल पे था, ग्रामीण क्षेत्रों पे, ये अर्बन एरिया में था। ठीक है, इसके आगे का फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Okay, thank you class.